Hello friends, Jayshri stitching में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको चूड़ीदार पजामा सिलने का बहुत ही सीधा और सरल तरीका बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहेगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक करना ना भूलिएगा। तो देखिए, इस पजामा की कटिंग का वीडियो मैंने पहले शेयर किया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो देखिए, पजामा की कटिंग करते वक्त यहाँ पर हमें थोड़ा सा कपड़ा कम पड़ गया था, तो इस प्रकार से मैंने ये पीसेस कट करके रखे हुए हैं। तो सबसे पहले हम इन पीसेस को यहाँ पर अटैच कर लेंगे। तो चलिए इनको हम अटैच कर लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए, यहाँ पर हम इसको खोल देते हैं। तो पजामा को देखिए मैंने इस प्रकार से खोल दिया और यहाँ पर देखिए रॉन्ग साइड के ऊपर इस तरह से एक एक चौक का निशान लगाएंगे। देखिए, चौक का इस प्रकार से निशान लगाने से क्या होता है कि हमें उल्टी और सीधी साइड पता चल जाती है कपड़े की। तो देखिए, इस प्रकार से निशान लगा लेंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें तिरछे में इस प्रकार से दोनों पीसेस को यहाँ पे अटैच कर लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको खोल देंगे और देखिए खोलने के बाद एक पीस को हम इस प्रकार से रखेंगे। देखिए मैं आपको रख के दिखाती हूँ। और देखिए इस प्रकार से इसको रखेंगे और यहाँ से हम इसको सिलाई लगा देंगे। तो देखिए आधा इंच की दूरी से इस सिलाई को लगाएंगे। तो देखिए इस प्रकार से एक सिलाई हमने लगा दी। इसके बाद एक और सिलाई लगाएंगे, इसे ये अच्छे से मजबूती से यहाँ से लग जाएगा। तो चलिए यहाँ पर एक डबल सिलाई चला देंगे। यहाँ पर मैंने डबल सिलाई लगा दी है। अब एक तरफ का हमने जो हिस्सा है टुकड़ा उसको अटैच कर लिया है। अब दूसरे तरफ का जो टुकड़ा है उसको भी यहाँ पे अटैच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम इसको सीधा कर लेते हैं। अब इसी प्रकार से देखिए दूसरी साइड भी हम अपने कपड़े का जो टुकड़ा है उसको अटैच कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए इसको इस तरह से पलटा के रखेंगे और ऊपर से इस तरह से इस टुकड़े को रखेंगे और यहाँ से अब हम सिलाई लगा देंगे। तो चलिए इसमें हम सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए जैसे हमने रखा था वैसे ही इसको उठाना है और इस प्रकार से सिलाई लगा देना है। तो यहाँ पर एक सिंगल सिलाई मैंने लगाई है, अब दूसरी डबल सिलाई यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने बड़े वाले पीसेस यहाँ पे अटैच कर लिए। अब छोटे वाले जो टुकड़े हैं उनको भी हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे, ठीक है। तो इसको हम अभी इस तरह से अच्छे से मिला के रख देते हैं। अब देखिए इस तरह से मिलाने के बाद इधर से देखिए ये कोने निकले हुए हैं, इनको कट कर लेंगे। अब देखिए इसके बाद इस तरफ भी हमें जो टुकड़े हमने कट करके रखे हुए कपड़े के, इसको यहाँ पे अटैच कर लेना है। तो सेम उसी प्रकार से हम इसको भी यहाँ पे अटैच कर लेंगे। तो देखिए इसी प्रकार से रखेंगे दोनों पीसेस को और यहाँ पर अब हम सिलाई लगा देंगे, ठीक है। तो चलिए इनको अटैच कर लेते हैं।
यहाँ पर देखिए इस प्रकार से डबल सिलाई लगा लेंगे ताकि ये यहाँ पे अच्छे से मजबूती से लग जाए। तो देखिए इस प्रकार से इसके कोने जो है इनको कट कर लेंगे। अब इसको सीधा कर लेंगे इस प्रकार से और देखिए इसको दोनों तरफ से इस प्रकार से पकड़ेंगे और फोर फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर फोर फोल्ड करने के बाद इसको इस तरह से अच्छे से बिछा के रखेंगे। और देखिए यहाँ पर हमने कमर के लिए साढ़े बारह इंच पर मार्किंग की थी, तो सेम मार्किंग हम यहाँ पर भी कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा आ गया है। तो यहाँ पर ये जितना एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए इस प्रकार से मार्किंग कर लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे यहाँ से। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको सीधा कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम इसको खोल लेंगे। तो देखिए ये डबल में है, यहाँ से दोनों तरफ हम इसको स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से सीधी साइड के ऊपर सीधी साइड रखेंगे और आधा इंच की दूरी से एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस प्रकार से डायरेक्ट हम इसको इस तरह से सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हम डबल सिलाई लगाएंगे ताकि अच्छे से यहाँ पे ये मजबूती के साथ अटैच हो जाए। डबल सिलाई मैंने यहाँ पे लगा दी है। अब इसी प्रकार से दूसरे तरफ भी हम सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए डबल सिलाई लगाएंगे यहाँ पर भी। तो देखिए इस प्रकार से हमने डबल सिलाई लगा दी है। अब इसको हम देखिए इस प्रकार से खोल लेंगे और देखिए खोलने के बाद बराबर इसको जॉइंट से जॉइंट हमें मिला के रखना है फ्रंट और बैक का। तो देखिए इस प्रकार से मैंने जॉइंट से जॉइंट मिला के रखा हुआ है। अब इसके बाद देखिए ऊपर की तरफ हमने बेल्ट के लिए दो इंच का यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था और इसी प्रकार से अब हम दो दो इंच पर मार्किंग कर लेते हैं। ये देखिए इस प्रकार से। देखिए इस प्रकार से मार्किंग करने से क्या होगा कि आपने जितना कपड़ा छोड़ा है ऊपर की तरफ बेल्ट के लिए उतना ही कपड़ा आप यहाँ पर आसानी से फोल्ड कर सकेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से दोनों तरफ मार्किंग कर लेनी है। अब देखिए यहाँ पर हमने डायरेक्ट सिलाई लगाई थी, लेकिन अब हमें यहाँ पे छोटा सा गैप बनाना है एक इंच का। जब यहाँ पर हम बेल्ट बनाएंगे तो उसमें हमें नाड़ा इंसर्ट करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमें यहाँ पे गैपिंग रेडी कर लेना है। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ से थोड़ी सी सिलाई खोल देंगे एक इंच तक। देखिए एक इंच तक मैंने यहाँ पे सिलाई को खोल दिया है। देखिए इस प्रकार से यहाँ पर ये गैप बन जाएगा। अब ये जो हमने सिलाई यहाँ पे खोली है, यहाँ पर हमें एक सिलाई लगा लेनी है, पक्की सिलाई लगा देंगे यहाँ पर, ताकि बाकी के जो धागे हैं वो ना निकले। तो इस प्रकार से देखिए जहाँ पर हमने मार्किंग की है वहाँ तक इस प्रकार से सिलाई लगाएंगे और यहाँ पर पक्का कर देंगे। ये देखिए इस प्रकार से। अब सुई को उठाएंगे और दूसरी तरफ देखिए नीचे की तरफ लाएंगे सुई को और यहाँ से यहाँ पर हम पक्का कर लेंगे और यहाँ से सीधी सिलाई चला देंगे। ये देखिए इस प्रकार से।
तो देखिए इस प्रकार से हमने सिलाई चला दी है। अब यहाँ पर हमें इस धागे को कट कर लेना है। ये देखिए इस प्रकार से दूसरी तरफ भी कट कर लेंगे। अब ये हमारा यहाँ पे गैप बन गया है। अब इसके बाद देखिए इसको खोल देंगे इस प्रकार से। मार्जिन वाला जो हिस्सा है इसको इस तरह से खोल देना है। अब देखिए ऊपर से हमें कपड़ा फोल्ड करना है दो इंच तक। तो सबसे पहले हम देखिए थोड़ा थोड़ा कपड़ा फोल्ड करेंगे ऊपर से, ताकि जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो एक जैसा फोल्ड हो जाए। तो यहाँ पर आप चाहे तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन इस प्रकार से अगर आप करते हैं तो आसानी से आप फोल्ड कर पाएंगे, क्योंकि ये देखिए कटिंग जो हम करते हैं उरेब में किया हुआ रहता है तो ये थोड़ा सा फिर खिंचा जाता है। तो इसको आपको पहले इस प्रकार से थोड़ा सा ऊपर से फोल्ड करना है, बाद में इस तरह से इसको यहाँ पे फोल्ड करना है। देखिए अब हमने जो मार्किंग की थी उसी मार्किंग के ऊपर से अब हमें इसको फोल्ड कर लेना है। ये देखिए ये यहाँ पे हमने मार्किंग की थी, इसको यहाँ पे ध्यान में रखते हुए आपको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो चलिए अभी हम इस कपड़े को ऊपर से इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं बेल्ट के लिए। देखिए ऊपर से फोल्ड करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि ये जो कपड़ा है उरेब में कटा हुआ है तो ये थोड़ा सा यहाँ पे खींच जाता है। तो आपको बराबर यहाँ पर हल्के हल्के हाथ से इसको यहाँ पे फोल्ड करना है, खींचना नहीं है ज़्यादा, और अच्छे से यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो देखिए इस प्रकार से बराबर अच्छे से यहाँ पे फोल्ड कर लेना है, खींचना नहीं है, हल्के हल्के हाथ से यहाँ पे पकड़ के रखना है और इस तरह से सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर हमने पूरे कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पे बेल्ट रेडी कर लिया है। ये देखिए इस प्रकार से। अब यहाँ पर जो एक्स्ट्रा धागे हैं उनको इस तरह से कट कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमारा जो ये बेल्ट है रेडी हो गया है। अब इसके बाद देखिए नीचे की तरफ से हम इसको जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से हम इसको सिलाई लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए कटिंग करते वक्त हमने यहाँ पे लगभग एक इंच का यहाँ पे मार्जिन छोड़ा था। यहाँ पे सिलाई के लिए देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हम निशान लगा लेते हैं और यही से हमारी सिलाई जाएगी, ठीक है। तो इस तरफ भी हम यहाँ पे मार्किंग कर लेते हैं। ये देखिए इस प्रकार से हमने मार्किंग कर लिया है। अब इसी मार्किंग के ऊपर से हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस प्रकार से जाएगी ये सिलाई। अब सिलाई को हमें बिल्कुल बॉटम से लगाना स्टार्ट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बॉटम रेडी कर लेते हैं। तो देखिए बॉटम की तरफ हमें यहाँ पर एक इंच तक कपड़े को फोल्ड कर लेना है और सिलाई लगा लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए इसको फोल्ड कर लेंगे। अब इसी प्रकार से देखिए दूसरा वाला बॉटम भी लेंगे और उसमें भी हम इसी प्रकार से इस कपड़े को फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे।
यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से आपको फोल्ड करना है, फिनिशिंग के साथ इस सिलाई को लगाना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारे जो बॉटम से यहाँ पर रेडी हो गए हैं। अब इसको हम यहाँ पे इस तरह से जोड़ेंगे और जोड़ते हुए हम जो मार्किंग हमने किया है यहाँ पर से हमें इसको सिलाई को लगाना है। तो चलिए यहाँ पर हम इसको जोड़ देते हैं। और देखिए जो हमने कट्स लगाए हैं बराबर, ये जो कट्स है सभी कट्स आमने सामने होने चाहिए, सिलाई लगाते वक्त बिल्कुल आगे पीछे नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से आपको बराबर पकड़ के रखना है, कट्स से कट्स मिलाते हुए और सिलाई को लगाना है। देखिए बिल्कुल आपको ध्यान से सिलाई लगाना है क्योंकि ये कपड़ा जो है उरेब रहता है तो ये थोड़ा सा तन जाता है, तो आपको बराबर हल्के हाथ से पकड़ के रखना है, कपड़े को खींचना नहीं है कहीं पर भी। और देखिए बराबर ये जो जॉइंट है बराबर आमने सामने आने चाहिए दोनों जॉइंट्स। और जो हमने मार्किंग किया है उसी मार्किंग के ऊपर से इस सिलाई को लगाते हुए जाना है, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई हमने लगा दी है। अब इसके बाद क्या करना है, इस सिलाई को हमें तोड़ना है, ठीक है। तो देखिए ये उरेब में है कपड़ा तो ये थोड़ा सा फिर खींच जाता है तो सिलाई निकल जाती है, तो सभी सिलाई को हम यहाँ से तोड़ देंगे। तो चलिए इसको हम यहाँ पर तोड़ देते हैं, सिलाई को खींच के थोड़ा सा इसको हल्का सा सभी सिलाई को यहाँ से तोड़ देंगे। तो देखिए दोनों तरफ की हमने सिलाई यहाँ पे तोड़ दी है। अब इसी सिलाई के ऊपर से हमें पक्की सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए उसी सिलाई के ऊपर से हमें दूसरी सिलाई चला देनी है इस प्रकार से। इस प्रकार से अगर आप सिलाई लगाते हैं तो ये यहाँ पर अच्छे से मजबूती से लग जाती है। तो देखिए दूसरी सिलाई हमने यहाँ पे लगा दी है उसी सिलाई के ऊपर से। अब देखिए इसके बाद हमें एक और सिलाई लगानी है इसके साइड से, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसके साइड से हम थोड़ी दूरी से एक सिलाई और लगा लेते हैं मार्जिन के लिए। तो इस प्रकार से देखिए दूसरी सिलाई भी हमने लगा दी है। तो देखिए फ्रेंड्स कितने कम टाइम में हमने इस chudidar pajama ki Silai कर ली है। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार से हमने इसको सीधा कर लिया। अब बाद में इसमें हम नाड़ा इंसर्ट कर लेंगे बेल्ट में, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है हमारा चूड़ीदार पजामा बनके रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी है तो एक वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। सिलाई से संबंधित आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और अपनी वीडियो में मैं आपके सारे सवालों के जवाब देने की ज़रूर कोशिश करूँगी। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आप मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो देख सकेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.